Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कैंडल वैक्स रीडिंग और आज के कैंडल वैक्स रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन का बिग फाइनल डिसीजन, बहुत बड़ा फैसला क्या वो लेने वाले हैं। डेफिनेटली ये जो रीडिंग है ये TIMELESS है, जेंडर न्यूट्रल रीडिंग है, मेल फीमेल सभी लोगों के लिए है। तो आप इसको कभी भी देख सकते हो, किसी भी वक्त देख सकते हो and you can take the guidance. But this is a general prediction. Alright guys, so claim the reading. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा and thank you for the wonderful comments that you are sending it to me. ठीक है, और रीडिंग को क्लेम करना मत भूलना, thank you universe ज़रूर बोलना। और जब मैं इस रीडिंग को कर रही हूँ प्लीज़ आप अपने पर्सन के बारे में प्लीज़ सोचिए, ठीक है। तो चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। आज मैंने लिया है green candle. So green represents the heart chakra, the fertility, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। आप अपने पार्टनर के ऊपर पूरी तरह से फोकस कीजिए। आज का हेडलाइंस है love is natural as honey. प्यार बहुत ही शुद्ध है, प्यार एक कुदरत की चीज है, प्यार है पूरी तरह से एक शहद की तरह जो बहुत मीठा है लेकिन नेचुरल है, वो कुदरत का है वो। So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स इस वक्त क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं और उनका आखिरी फैसला किस तरह से होने वाला है। आपके पर्सन के माइंड में एट ए टाइम अभी बहुत कुछ चीज़ चल रहा है, ठीक है। वो इतना ज़्यादा एंग्शियस है, चिंतित है कि वो चाह रहे हैं कि आप उनके सामने जाओ, जाके उनको थोड़ा सा पैम्पर करो, ठीक है। बहुत ज़्यादा प्यार आ रहा है आपके ऊपर, ठीक है। आपके पर्सन जेमिनाई हो सकते हैं, मिथुन राशि हो सकते हैं। यहाँ पे मुझे वन वन, यहाँ पे मुझे ई लेटर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपके पर्सन इस वक्त हो सकता है कि बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं एंड डेफिनेटली वो कुछ अपना जो घर से रिलेटेड, मतलब अपना ऑफिस से रिलेटेड कुछ काम, मतलब कुछ डॉक्यूमेंट्स, कुछ फाइल्स वो अपने घर पे लेके आए हैं या लैपटॉप पे वो काम कर रहे हैं। अगर ये आपके हस्बैंड या वाइफ है तो आप जानते ही होंगे, या अगर नहीं भी है तो भी आप अपने पार्टनर से अगर आप पूछ रहे हो, मैं उनके लिए बोल रही हूँ जो नो कांटेक्ट में नहीं है, ठीक है, जो कांटेक्ट में है उनके लिए मैं बोल रही हूँ। शायद बहुत ज़्यादा बिजी है ये अपने फील्ड पे, कुछ ट्राई कर रहे हैं, कुछ इनोवेटिव करने की कोशिश कर रहे हैं। आपके पर्सन, आप ऐसा नहीं है कि इस समय आपके बारे में नहीं सोच रहे हैं, नो। उनको ये लग रहा है कि ये इतना ज़्यादा व्यस्त है, काश वो आपको समय दे पाते और बहुत अच्छा होता कि अगर आप इनके साथ थोड़ा देर के लिए ही सही, ठीक है, इनके पास अगर आप होते, नो कांटेक्ट वाले के लिए मैं बोल रही हूँ, और इनके साथ आप कुछ देर तक, ठीक है, ढेर सारी बातें कर पाते तो इनका दिल जो है ना, थोड़ा सा इनके बोझ जो है ना वो हल्का हो जाता फिर, ठीक है। जिस तरह से होता है ना कि हम बहुत कुछ चीज़ कहने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऑफिस में तो कोई ऐसा है ना, बिजनेस हो या ऑफिस हो, किसी के साथ कॉल भी करे, बिजनेस रिलेटेड काम भी करे, लेकिन वो तो हमें इतना इमोशनली नहीं समझेंगे ना, वो अपना ही है जो समझेंगे। यहाँ पे एक लेटर आ रहा, नंबर्स आ रहा है लाइक थ्री, ठीक है, three, twelve, twenty first and thirtieth can be important day हो सकता है इनके बर्थडे आते हो, या मार्च इम्पोर्टेंट हो सकता है, या आप दोनों के बीच में तीन साल का रिश्ता है या तीन महीने का कुछ प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, तीन से रिलेटेड कुछ हो सकता है। आपके पर्सन ना स्पेशली रात के समय पे इतना ज़्यादा ये मतलब क्या मैं बताऊँ कि मतलब बेचैन हो जाते हैं ना कि ठीक तरह से सो भी नहीं पाते, ठीक है। मुझे लग रहा है आप जहाँ पे भी बैठे हो, आप अभी स्ट्रेट बैठे हो, स्ट्रेट एकदम बैठे हो, ठीक है। ये इंसान जो है ना आपके क्लोज आने की कोशिश कर रहे हैं, एकदम करीब आने की कोशिश कर रहे हैं। एंड जिस तरह से एक इंटीमेट लवर्स होते हैं, जिस तरह से वो अपना प्यार को फ्लो में जाने देते हैं ना, उसी तरह से ये इंसान जो है ना प्यार अभी फिलहाल जो है ना इनको इनको ऐसा लग रहा है ना कि जो भी काम ये कर रहे हैं वो इनके लिए बहुत ज़्यादा बर्डन होते जा रहा है। क्योंकि देखो आप, आपके पर्सन जो है अगर ये बहुत ज़्यादा मटेरियलिस्टिक है तो पैसा अगर ये कमा रहे हैं तो इनके लिए तो एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज फिर लेना ही पड़ेगा ना। तो ये बेचारे क्या करे भी, इनको फैमिली का भी बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाना होता है। शायद आपके पर्सन ऑलरेडी किसी के साथ मैरिड थे और उनको वहाँ वहाँ पे भी कंपेंसेशन देना पड़ता है। May be it is possible, अगर उनका म्यूचुअल डिवोर्स नहीं हुआ हो तो शायद उनको देना पड़ता है, ठीक है, अगर ये मेल है तो। ये देखो आपके साथ ऐसा हग करना चाहते हैं, they want to come close like this, wow. आपके पर्सन टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी हो सकते हैं। आपके पर्सन मतलब थोड़ा सा छू के ना अपना एक्सप्रेशन देते हैं, ठीक है, थोड़ा सा ये टच कर लिए ना तो आप बहुत ज़्यादा, मैं मैं आपको बता दी, अगर आपको टच करते हैं ना तो आप बहुत ज़्यादा मतलब you just feel like out of the world, क्योंकि ये आपके सोलमेट है, इसीलिए कितना ज़्यादा फ्लेम आ रहा है देखो।
बिना हवा का इतना ज़्यादा फ्लेम आने का मतलब है बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक लेवल पे चले जाते हैं। Once they touch you they feel the ultimate feelings, ठीक है, they feel the vibrations. Lower vibration में नहीं जाते, हायर वाइब्रेशंस में जाते हैं, ठीक है। दूसरा चीज है, आपको लगता है कि चीजें इतना क्यों, रुकावटें क्यों पैदा हो जाते हैं इतना ज़्यादा, और आप इस बंधन से कभी भी मुक्त नहीं हो पाते हो। चाहे आप जितना भी गुस्सा करो, आपको लगता है ये इंसान आएँगे ना आपके पास तो आप बहुत ज्यादा जोर शोरों से झगड़ा करोगे, लेकिन एक बार ये सामने आ गए ना तो गिले शिकवे सब कुछ खत्म हो जाएगा आपका, क्योंकि आप रह नहीं पाते हो इस इंसान के बिना। अपने अंतरात्मा को पूछो, क्या आप रह पाते हो इनके बिना? नहीं ना। यहाँ पे मुझे फिर से बहुत कुछ बॉक्सेस, बहुत कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है कि उस बॉक्स में ना आधा तो कुछ फ्रूट्स रखे हुए हैं या कुछ सामान है जिसको शिपिंग करना बाकी है, मतलब किसी जगह पे आपको भेजना है, या आपके पर्सन शायद इस तरह का कोई प्रोडक्ट्स या सर्विसेज को शायद वो सेल करते हैं। Maybe they are involve in sales, marketing, packaging, transportation, shipping, इस तरह का। ये मैनेजर है शायद इस तरह से डील करते हैं, मे बी कार्गो सर्विसेज में है, मे बी एयरक्राफ्ट इंजीनियर है, ठीक है, इस तरह से हो सकते हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि कंफ्यूजन के बादल छाया हुआ है आप में, ठीक है। आप क्लियर नहीं हो कि इनके इंटेंशंस क्या है, लेकिन अभी मुझे जो दिख रहा है ना, इनको बहुत ज़्यादा प्यार आ रहा है आपके लिए। Just like I feel the card of empress. यहाँ पे देखो एक वुमेन है, यहाँ पे एक मैन है। आप इनसे झगड़ा करने के मूड में हो, बट ये देखो सिर्फ श-, मतलब अगर आप अभी बात करोगे ना, ये सब सिर्फ शांति से सुनेंगे, ये कुछ कहेंगे नहीं, ये मतलब सिर्फ सुनते जाएँगे, फिर ये अपना स्टेटमेंट रखेंगे। ये कुछ समझ, मतलब आपको समझाने की कोशिश भी कर रहे हैं शायद कुछ सिग्नल्स के थ्रू, लेकिन आप शायद नहीं समझ पा रहे हो, ठीक है। या आपको लगता है ये सिर्फ मुझे ऐसा ही घुमा रहे हैं, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, आपको लग सकता है। इनसिक्योरिटीज आपको बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये इंसान हो सकता है बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो या हैंडसम हो या काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो, तो लोग इनके फ़ैन या दीवाने बहुत ज़्यादा हैं, इनके काफ़ी फॉलोअर्स हो सकते हैं। एटलीस्ट फेसबुक या कोई भी प्रोफाइल पेज में ना इनके काफ़ी ज़्यादा, आप देखते हो एक पोस्ट डालते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा लाइक्स कमेंट्स आ जाते हैं। तो जिस तरह से वो भी आपसे जेलसी फील करते हैं, आप भी करते हो, है ना? यस, इट्स लाइक दैट। दोनों दोनों से एकदम बिल्कुल अलग नहीं रह पाते, लेकिन ना वही होता है, opposites always clash also, opposites always attract also.
यहाँ पे मुझे इस तरह से लग रहा है, इनका मन हो रहा है ना कि आपको पूरी तरह से ना ये आपको कंफर्मेशन दे और ये देने की प्लानिंग भी कर रहे हैं। यहाँ पे देखो इस तरह का एनिमल दिख रहा है कि वो अभी जंप मारने वाले हैं, मतलब अभी ये तुरंत कुछ फैसला लेने वाले हैं, क्योंकि हो सकता है इनको रिसेंटली कुछ सक्सेस मिला हो जिसका ये इंतज़ार कर रहे थे। और कुछ लोगों के लिए आपके लिए ये डिवाइन टाइमिंग आ चुका है और आपको नहीं वेट करना पड़ेगा। मैं आपको साफ साफ बोल रही हूँ। अगर आपको लगता है ये इंसान आपको धोखा देने वाले हैं, नहीं। अगर इरादे भी इस तरह से है, नहीं है इरादे, अभी तो पक्के है वादे हैं। भले एक जनरल prediction है फिर भी मैं बता रही हूँ। देखो एक हैमर आया, जिस तरह से कोर्ट जजमेंट में देते हैं ना ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, उस तरह से आ रहा है। मतलब अभी यूनिवर्स आपके लिए फैसला सुनाएंगे। यूनिवर्स आपको कहीं ना कहीं इस कनेक्शन में ना यूनिवर्स ने काफ़ी ज़्यादा मदद किया हुआ है आपका, क्योंकि आपने मैनिफेस्टेशन किया है और उसका रंग ला रहा है। चारों तरफ मुझे वन दिखाई दे रहा है। सो इलेवन, ट्वेंटी नाइन्थ, ठीक है, even tenth dates can be very important. The month of November is very important. यहाँ पे देखो सीधा से सीधा एक हैमर आया, जिस तरह से इस तरह से ऑर्डर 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 वाला judgement card, it's like that. So universe please बताइए कि ये जो इंसान है ये कब तक फैसला ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा कंटेम्पलेट कर रहे हैं आपके पर्सन, ठीक है। ये भले ही अंदर से मैनिपुलेटिव है लेकिन ये वो ऑफिस में है, आपके साथ ये नहीं करेंगे मैनिपुलेशन। यहाँ पे वी दिखाई दे रहा है तो जीत हासिल होगा ही होगा एट एनी कॉस्ट। यहाँ पे देखो ये कंप्लीट, जब मैंने शुरुआत किया था ये वेव आया था और लास्ट में ये वेव आया है। ये देखो एक मस्टैच बन रहा है। आपके पर्सन स्ट्रांगली डिवाइन मैस्कुलिन हो सकते हैं, ठीक है, चाहे मेल या female does not matter, moustache आपके पर्सन के हो सकते हैं। मतलब अगर ये मेल है तो मस्टैच है, but moustache generally defines the masculine structure, ठीक है। ये पर, पर्सन ना आपके बात ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे, मैं आपको बता रही हूँ। और यहाँ पे भी एक नॉट भी बन रहा है इस, इस तरह से। शायद ये आ, अगर आप फीमेल हो ना तो ये आपके बालों को शायद खुला देखना बेटर प्रेफर करते हैं। पर्सन किस तरह से फैसला लेने वाले हैं? ओके, कब तक ले सकते हैं फैसला?
क्लोजनेस और बॉन्ड बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। ओ my God, देखो this is a man hugging a woman. देखो देखो अपोजिट साइड से वुमेन है, यहाँ पे मैन है। They want to hug you, they want to smooch you, they want to kiss you and they want to make this connection forever. ठीक है, सो यहाँ पे मुझे दिखा, so maximum to maximum you can say that 1 to 2 weeks, ठीक है, आपके पर्सन आपको कोई कंफर्मेशन दे सकते हैं। ठीक है, again this is a general prediction मैं बोल रही हूँ, फिर भी हम देख लेते हैं इनका एनर्जी जो है ना, थोड़ा सा देख लेते हैं कि किस हालात में है ये और ये आखिरकार में क्या करना क्या चाहते हैं। What do they want to do and what will be their final decision? What do they want to do and what will be their final decision? Second chakra Archangel Ariel, this is the sexual chakra, 36 number is important. ये कहीं ना कहीं मैंने आपको बताया था, they want to hug you, they want to smooch you, तो इंटेंसिटी फीलिंग्स का बहुत ज़्यादा हाई है इनका इस वक्त। विक्ट्री, we से विक्ट्री आया, मैंने आपको बताया था। 28 number and 10 is important, victory. तो ये डेफिनेटली इस रिलेशनशिप में आपको हासिल करना चाहते हैं। Okay, seven chakra Archangel Uriel, the intuition, the crown chakra. कहीं ना कहीं पे इस तरह से है कि इनके इंट्यूशंस ये भी बोल रहे हैं कि आप सिर्फ इन्हीं के हो, और यहाँ पे देखो एक अवार्ड भी है। तो मैंने आपको बताया था कि रिसेंटली कहीं ना कहीं से अवार्ड मिला है इनको या सक्सेस इनको मिला है जो आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। प्रॉफिट भी एक तरह का सक्सेस हो सकता है उनके लिए, मटेरियल ज़रूरी नहीं कि अवार्ड ही मिले, ठीक है। थर्ड चक्र आर्केंजल शैमुअल, कहीं ना कहीं पे ये इंसान जो है, this person you know what, यहाँ पे चक्रस काफ़ी ज़्यादा है, so of course this connection is a intensely divine and spiritual one. देखो फिर से फर्स्ट चक्र आर्केंजल माइकल, कहीं ना कहीं पे ये बेस चक्र है, मूलाधारा चक्र, तो यहाँ पे एक स्टेबिलिटी, एक सॉलिड फाउंडेशन है, ठीक है। So this is all about today's reading guys, I hope you like it. अगर ये इनका थोड़ा सा भी कंफ्यूजन होगा, ठीक है, तभी भी ये सॉल्व कर लेंगे, because they are very much you can say calculative and they can do it. वो कर लेंगे, लेकिन करके रहेंगे ये सॉलिड फाउंडेशन आपके लिए, क्योंकि this is the base chakra. So this is all about today's reading guys. I hope you like it, and if you like please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot. Best of luck.